कोविड उन्नीज को लेकर लंबे समय से बंद पड़े धार्मिक व अतिहासिक स्थलों को सरकार के खुलने की फर्मान के साथ ही लोग दीदार के लिए पहुँचने लगे एतिहासिक धरोहरों में से हम बात कर रहे हैं सासाराम में स्थित शेशाह टॉम की जहां सरकार के आदेश के साथ एतिहासिक धरोहर शेशाह टॉम 14 फर्वरी 2022 से आम जनों के दीदार हेतू पूरे दिन छूट दे दी गई है शेशाह टॉम सासाराम में मौझूद लोगों ने बताया कि COVID-19 को लेकर पहले सरकार ने धार में केवं एतिहासिक धरोहरों को बंद कर रखा था जो अब बिहार सरकार ने इसे आम जनों के लिए भी दीदार करने के लिए फर्मान जारी कर दी है जिससे लोग काफी दिनों क के बाद एतिहासिक धरोहर पहुंचे जिससे शेर्शाह टॉम परिसर में लोगों की भीर देखी गई हाला कि अभी विदेशी परिटक यहां नहीं पहुंचे क्योंकि अभी बिहार सरकार के फर्मान जारी हुए 24 घंटे ही हुए है बिहार की आवाज न्यूज के लिए रोह